नमस्कार मित्रों, सुदृष्टि PCS पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, PCS और आरओ ARO की प्रारंभिक परीक्षा के संदर्भ में आप कह सकते हैं कि करंट अफ़ेयर्स के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का सेशन स्टार्ट किया जा रहा है। परीक्षा के दृष्टिगत जो अति संभावित और अति महत्वपूर्ण प्रश्न है करंट अफ़ेयर्स के, समसामयिकी के, वो यहाँ पर हम आप कह सकते हैं कि नियमित तौर पर आपसे उनकी चर्चा की जाएगी। तो मित्रों, आज हम NOVEMBER माह, आप कह सकते हैं वर्ष 2024 NOVEMBER माह, तो इसमें आप पिछले दो महीने और कंसिडर कर लें, सितंबर से लेकर के NOVEMBER तक के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है, भारत के राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? अब आप देखेंगे कि राष्ट्रीय महिला आयोग या जो राज्य महिला आयोग है, जैसे कि आपको पता है कि बबीता जी को उत्तर प्रदेश महिला आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है, तो यह भी महत्वपूर्ण है, आपको पता होना चाहिए। और राष्ट्रीय महिला आयोग के ऊपर भी प्रश्न है, आप कह सकते हैं एडिटोरियल्स न्यूज़पेपर में लगातार आ रहे हैं वर्ष 2023 से लेकर के। तो यहाँ पर पाँच वर्ष, तीन वर्ष, छः वर्ष या दो वर्ष, ये आपको विकल्प दिए गए हैं। तो मित्रों, बी विकल्प हमारा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो राष्ट्रीय महिला आयोग आप कह सकते हैं इसका कार्यकाल कितना है अध्यक्ष का, तो अध्यक्ष का कार्यकाल है तीन वर्ष का, ठीक है। अब इसके अलावा आपसे यह भी पूछा सकता है कि राष्ट्रीय महिला आयोग यह कैसी संस्था है, तो यह आप कह सकते हैं संवैधानिक है, गैर संवैधानिक है, सांविधिक है, कैसी संस्था है। तो मित्रों, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, या आप कह सकते हैं यह एक सांविधिक निकाय है, ठीक है। सांविधिक निकाय या सांविधिक बॉडीज या स्टैट्यूटरी बॉडीज कौन सी होती हैं जिनको किसी एक्ट के द्वारा स्थापित किया जाता है। अब महिला, राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जिनको आप यहाँ पर देख सकते हैं कि राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम है ना, अगर कोई ऐसी बॉडी है जिसे किसी अधिनियम के द्वारा बनाया जा रहा है तो वह एक सांविधिक निकाय होगी। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत उन्नीस सौ बानवे में इसे गठित किया गया था, स्थापित किया गया था, आप कह सकते हैं। यह एक वैधानिक निकाय है या सांविधिक निकाय है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप एकदम ध्यान से देख लें, ठीक है। यह एक वैधानिक निकाय है। इसमें कितने सदस्य होते हैं, तो इसमें एक अध्यक्ष होते हैं, पांच सदस्य होते हैं और एक सदस्य सचिव होते हैं, ध्यान रखिएगा। और जो सदस्य सचिव हैं उन्हें केंद्र सरकार के द्वारा नामित किया जाता है, नॉमिनेट किया जाता है, ठीक है। जो राष्ट्रीय महिला आयोग है उसमें एक अध्यक्ष, पांच सदस्य और एक सदस्य सचिव, जो सदस्य सचिव हैं इन्हें केंद्र सरकार के द्वारा नामित किया जाता है या नॉमिनेट किया जाता है। इसके अलावा मित्रों, ये जो पांच सदस्य हैं, ध्यान रखिएगा, इन पांच में किसी एक सदस्य का एससी और एस एसटी कैटेगरी से बिलोंग करना अनिवार्य है। ठीक है, तो यह भी इंपॉर्टेंट है कि अध्यक्ष और पांच सदस्यों में एक एससी एसटी होते हैं। इसके अलावा केंद्र सरकार आदेश द्वारा अध्यक्ष या किसी अन्य सदस्य को उनके पद से हटा सकते हैं। तो उनको अध्यक्ष या सदस्यों को पद से हटाने की प्रक्रिया क्या है, तो केंद्र सरकार के आदेश के द्वारा। इसके अलावा मित्रों अगर उत्तर प्रदेश महिला आयोग की बात की जाए तो इनके अध्यक्ष हाल ही में बबीता चौहान जी को बनाया गया है। इसके अलावा दो उपाध्यक्ष भी यहाँ पर बनाए गए हैं, एक है आपकी अपर्णा यादव और एक है आपकी चारू चौधरी। ठीक है, तो एक अध्यक्ष बबीता चौहान, उत्तर प्रदेश महिला आयोग की अगर हम बात करें, एक अध्यक्ष बबीता चौहान और उपाध्यक्ष आपकी अपर्णा यादव और चारू चौधरी। उत्तर प्रदेश महिला आयोग का जो गठन हुआ था, ध्यान रखिएगा, ये वर्ष 2004 में हुआ था। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है। हाल ही में स्वच्छ वायु सर्वेक्षण, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2024 के अनुसार किसे वायु गुणवत्ता में सुधार के लिए शीर्ष प्रमुख शहर का दर्जा प्रदान किया गया है? तो वायु सर्वेक्षण 2024 में इनमें से किसे शीर्ष वायु गुणवत्ता में सुधार के लिए शीर्ष वायु शीर्ष प्रमुख वायु शहर का दर्जा प्रदान किया गया है? सूरत, जबलपुर, आगरा या फिरोजाबाद। तो यहाँ पर मित्रों ए विकल्प हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सूरत को हाल ही में हम कह सकते हैं कि वायु गुणवत्ता में सुधार के लिए शीर्ष प्रमुख शहर का दर्जा प्रदान किया गया है। सूरत किस कैटेगरी में है? तो ध्यान रखिएगा 10 लाख या उससे अधिक, 10 लाख या उससे अधिक की कैटेगरी में सूरत नंबर वन पे है कंट्री में। उसके बाद सेकंड नंबर पे है आपका जबलपुर, ये आपका फर्स्ट नंबर पे है, और थर्ड नंबर पे है आपका आगरा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश का जो आगरा है, आगरा शहर, ये तीसरे स्थान पे है। ठीक है, 10 लाख से अधिक जनसंख्या की श्रेणी में। इसके अलावा मित्रों अगर 10 लाख से 3 से 10 लाख की जनसंख्या की बात की जाए, 3 से 10 लाख जनसंख्या की श्रेणी में जो नंबर वन पे है वो उत्तर प्रदेश का यूपी का फिरोजाबाद है। ध्यान रखिएगा, यूपी का फिरोजाबाद है। ठीक है, उसके बाद सेकंड नंबर पे यहां पर अमरावती है, महाराष्ट्र का अमरावती। और तो यहां पर आप देख लें अगली स्लाइड में, तो यहां पर मित्रों 3 से 10 लाख में नंबर वन पे है यूपी का फिरोजाबाद, दूसरे नंबर पे है अमरावती, और ये भी आपको ध्यान रखना है थर्ड नंबर पे है झांसी। तो 3 से 10 लाख की श्रेणी में टॉप 3 में यूपी के तीन दो हैं, फिरोजाबाद और झांसी, और 10 लाख से अधिक की सूची में यूपी का एक है। ठीक है, इसके बाद मित्रों अगर 3 लाख से कम जनसंख्या की बात की जाए तो यहां पर नंबर वन पे आपका उत्तर प्रदेश का रायबरेली है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो 3 लाख से कम में और 3 से 10 लाख में दोनों पे नंबर वन पे आप कह सकते हैं उत्तर प्रदेश के शहर हैं, 3 से 10 में फिरोजाबाद और 3 लाख से कम में रायबरेली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, हाल ही में विधि एवं न्याय मंत्रालय ने 3 वर्ष की अवधि के लिए 23वें विधि आयोग की स्थापना की है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, विधि एवं न्याय मंत्रालय के द्वारा 3 वर्ष की अवधि के लिए, 3 वर्ष की अवधि के लिए विधि आयोग की स्थापना की गई है। यह एक कैसा निकाय है? सांविधिक निकाय है, संवैधानिक निकाय है, गैर सांविधिक निकाय है, या इनमें से कोई नहीं?
<coughs> तो मित्रों, जो तेईसवां विधि आयोग है उसकी स्थापना की गई है हाल ही में, और यह एक गैर सांविधिक निकाय है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। यह एक गैर सांविधिक निकाय है, गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के नोटिफिकेशन के द्वारा इसको, इसकी स्थापना की गई है। तो यहाँ पर मित्रों अगर विधि आयोग की बात की जाए तो इसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि भारत सरकार के विधि एवं न्याय मंत्रालय की अधिसूचना के माध्यम से, ठीक है, इसको स्थापित किया जाता है। निश्चित कार्यकाल है इसका और यह एक एडवाइजरी बॉडी है, ठीक है। तो मतलब आप कह सकते हैं नॉन स्टैट्यूटरी और एडवाइजरी, यह एक नॉन स्टैट्यूटरी मतलब गैर सांविधिक और एडवाइजरी बॉडी है, मतलब सलाहकार निकाय के रूप में कार्य करता है। इसके बाद मित्रों पहला जो विधि आयोग था, यह आप सभी ने इतिहास में पढ़ा होगा कि 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में पहला विधि आयोग गठित किया गया था और किस अधिनियम के तहत था, तो चार्टर अधिनियम 1833 के तहत इसे स्थापित किया गया था। इसके बाद मित्रों अगर स्वतंत्र भारत मतलब 1947 के बाद अगर पहले विधि आयोग की बात की जाए तो स्वतंत्रता के बाद जो पहला विधि आयोग गठित हुआ था वो 1955 में हुआ था और भारत के तत्कालीन attorney general MC, MC Setalvad, MC Setalvad की अध्यक्षता में इसे गठित किया गया था, ठीक है। मतलब स्वतंत्रता के बाद जो पहला विधि आयोग गठित हुआ था वो एमसी सीतलवाड़, जो कि उस वक्त के अटॉर्नी जनरल थे भारत के, ठीक है, तो उनकी अध्यक्षता में पहला विधि आयोग स्वतंत्रता के बाद गठित किया गया 1955 में। और जो पहला विधि आयोग था वो 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में गठित किया गया था। और किस एक्ट के तहत आया था, तो चार्टर अधिनियम 1833 के एक्ट के तहत। और इस वक्त अगर तेईसवें विधि आयोग की बात की जाए तो यह एक गैर सांविधिक निकाय है जो कि आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है मित्रों, हाल ही में भारत के निम्नलिखित किस राज्य में 20 अगस्त को आधिकारिक तौर पर सूतिया दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है? 20 अगस्त को किस राज्य ने घोषणा की है कि उसे सूतिया दिवस के रूप में मनाया जाएगा? अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर या मिजोरम? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मित्रों इसका बी विकल्प हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आप कह सकते हैं 20 अगस्त, 20 अगस्त 1942। आप जानते हैं कि ये 1942 में 20 ऑफ अगस्त 1942 में जो क्विट इंडिया मूवमेंट था वो अपने चरम पे था। तो असम की अगर बात करें तो वहां पर आप देखेंगे स्वर्गीय विमान चंद्र बोरा, ये नाम याद रखिएगा आप लोग, स्वर्गीय विमान चंद्र बोरा, इनके नेतृत्व में सूतिया, आप कह सकते हैं आसाम में एक जगह है, तो वहां पर लोगों ने सूतिया पुलिस स्टेशन में यूनियन जैक को डाउन करके भारतीय तिरंगा फहराया था। सबसे पहली बार भारतीय तिरंगा फहराया गया था, तो आप कह सकते हैं 20 अगस्त 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान। तो उसी की याद में असम गवर्नमेंट ने घोषणा की है कि 20 अगस्त को 2025 से 20 अगस्त को प्रत्येक वर्ष हम सूतिया दिवस के रूप में मनाएंगे। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर मित्रों वही चीजें लिखी गई हैं। इसके बाद अगर अगला प्रश्न देख लेते हैं, हाल ही में एशियाई राजगिद्धों एशियन किंग वल्चर्स के लिए भारत के पहले संरक्षण और प्रजनन केंद्र का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के किस शहर में किया गया है या किस स्थान पर किया गया है? तो आप कह सकते हैं एशियन किंग वल्चर्स के लिए जो पहला संरक्षण और प्रजनन केंद्र बनाया गया है उत्तर प्रदेश में, है ना। तो वो कहां पर बनाया गया है, कहां पर स्थापित किया गया है? लखनऊ, गोरखपुर, वाराणसी या झांसी। तो मित्रों इसको Jatayu conservation and breeding centre का भी नाम दिया जाता है, Jatayu conservation and breeding centre, है ना। तो ये कहां पर बनाया गया है? तो ध्यान रखिएगा ये आपका गोरखपुर में बनाया गया है। बी विकल्प हमारा बिल्कुल यहां पर करेक्ट हो जाएगा। जो एशियन किंग वल्चर्स हैं, जो एशियन किंग वल्चर्स हैं, अगर आईयूसीएन की बात करें, International Union for Conservation of Nature, इसकी जो रेड लिस्ट है, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जो एशियन किंग वल्चर्स हैं उनको गंभीर रूप से संकटग्रस्त, मतलब क्रिटिकली इंडेंजर्ड, क्रिटिकली इंडेंजर्ड की श्रेणी में रखा गया है, गंभीर रूप से संकटग्रस्त की श्रेणी में इन्हें रखा गया है। ये भी आपको ध्यान देना है। जो अन्य ब्रीडिंग सेंटर्स हैं या कंजर्वेशन सेंटर्स हैं वहां पर कौन-कौन से प्रकार के गिद्ध पाए जाते हैं? तो आप कह सकते हैं लॉन्ग बाइल्ड वल्चर्स, मतलब जो लंबी चोंच वाले गिद्ध होते हैं, या फिर व्हाइट बैक्ड वल्चर्स, है ना, सफेद पीठ वाले वल्चर। तो ये दो प्रकार के वल्चर और भारत में पाए जाते हैं जो अन्य ब्रीडिंग और कंजर्वेशन सेंटर्स हैं। यहाँ पर मित्रों जो एशियन किंग वल्चर्स हैं या आईयूसीएन की रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड या गंभीर रूप से संकट, संकटग्रस्त की श्रेणी में ये आते हैं। जो वल्चर्स हैं उनके विलुप्त होने का कारण क्या है? तो आपने साइंस में पढ़ा होगा कि जो डाइक्लोफिनेक है, है ना, जो मवेशी होते हैं उनमें दर्द को दूर करने के लिए एक पेन किलर होता है डाइक्लोफिनेक, वो दिया जाता था पहले। तो वो इतना ज़्यादा दिया जाता था, तो आपको पता है कि ये नेचुरल स्केवेंजर्स भी होते हैं जो गिद्ध होते हैं, तो वो उन मवेशियों की जो शव होते हैं उनको खाते हैं, ठीक है। तो खाने के साथ साथ आप कह सकते हैं कि जो डाइक्लोफिनेक है उनमें मौजूद वो भी गिद्ध के अंदर चला जाता था और इससे उनकी लीवर डैमेज हो जाते थे, जिसके कारण उनकी मौत हो जाती थी। तो विलुप्त होने का ये कारण है। आगे बढ़ते हैं, तो यही चीजें यहाँ पर लिखी गई हैं। अगला प्रश्न है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल कितने अटल आवासीय विद्यालय हैं? उत्तर प्रदेश में कुल कितने अटल आवासीय विद्यालय हैं? 20, 25, 15 या 18। तो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वर्तमान में कुल आप कह सकते हैं 18 अटल आवासीय विद्यालय हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने चरणबद्ध तरीके से आप कह सकते हैं जो अटल आवासीय विद्यालय हैं उनकी संख्या बढ़ाने की बात की है। अब जो योजना बनाई जा रही है इन विद्यालयों की संख्या बढ़ाने के लिए, उसमें अब जो विद्यालय हैं वो बढ़कर के कितने हो जाएंगे? तो 2000 हो जाएंगे। वर्तमान में ये 18 हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है मित्रों, हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी के द्वारा पूर्वी उत्तर प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल, पूर्वी उत्तर प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल निम्नलिखित किस जिले में खोला गया है? गोरखपुर, बस्ती, फैजाबाद या देवरिया। तो यहां पर मित्रों ए विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा। जो पूर्वी उत्तर प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल है वो गोरखपुर में खोला गया है। मैं चाहूंगा कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि भारत में कुल कितने सैनिक स्कूल हैं, भारत में कुल कितने सैनिक स्कूल हैं।
इसके बाद अगला प्रश्न है, हाल ही में मुंबई में आयोजित ई राष्ट्रीय राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन 2024, तो ये आपका सत्ताईसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन 2024 मुंबई में आयोजित किया गया है। तो वहां पर राष्ट्रीय ई गवर्नेंस गोल्ड अवार्ड से लैब मित्र नामक पहल को सम्मानित किया गया है। ठीक है, अब ये लैब मित्र नामक पहल जो है ये वर्ष 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले से इसकी शुरुआत की गई थी? लखनऊ, कानपुर, वाराणसी या प्रयागराज। तो राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन 2024 ये भी महत्वपूर्ण है। कहाँ हुआ था? मुंबई में हुआ था। ये कौन सा संस्करण था? तो ये सत्ताईसवां संस्करण था। इसके बाद मित्रों इसी सम्मेलन में राष्ट्रीय ई गवर्नेंस गोल्ड अवार्ड से लैब मित्र को या इस पहल को सम्मानित किया गया। ये पहल उत्तर प्रदेश के किस जिले से प्रारंभ हुआ था? तो यहाँ पर मित्रों सी विकल्प हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये पहल आपका वाराणसी से शुरू हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है। हाँ, अब यहां पर एक और चीज इंपॉर्टेंट है कि जो सत्ताईसवीं राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन हुई थी 2024 की, उसकी थीम क्या थी? तो ध्यान देना है आपको, विकसित भारत सुरक्षित और टिकाऊ ई सेवा प्रतिपादन। विकसित भारत सुरक्षित और टिकाऊ ई सेवा प्रतिपादन, ये आपका थीम किसका था? राष्ट्रीय ई गवर्नेंस, जो सत्ताईसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन हुआ था। अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है। हाल ही में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित किस शहर में चिंतन शिविर चिंतन शिविर शीर्षक से दो दिवसीय राष्ट्रीय समीक्षा सम्मेलन आयोजित किया गया है? कानपुर, मेरठ, लखीमपुर या आगरा। तो चिंतन शिविर नामक दो दिवसीय राष्ट्रीय समीक्षा सम्मेलन उत्तर प्रदेश के किस जिले में आयोजित किया गया है? तो मित्रों डी विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा, आगरा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूपी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस स्थान से सेमीकॉन इंडिया 2024 का उद्घाटन किया? सेमीकॉन इंडिया 2024 का उद्घाटन प्रधानमंत्री जी मोदी जी ने कहां से किया है? लखनऊ, ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद या हापुड़। तो मित्रों हम कह सकते हैं गौतम बुद्ध नगर के जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन है, हेडक्वार्टर है ग्रेटर नोएडा, वहां से इसका उद्घाटन किया गया है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा ग्रेटर नोएडा से सेमीकॉन इंडिया 2024। इसकी थीम क्या थी? तो हम कह सकते हैं शेपिंग सेमीकंडक्टर फ्यूचर, है ना, कुछ ऐसा ही थीम है, shaping the future of semiconductor या शेपिंग द सेमीकंडक्टर फ्यूचर। आगे बढ़ते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है शेपिंग द सेमीकंडक्टर फ्यूचर, ये इसकी थीम थी सेमीकॉन इंडिया वर्ष 2024 का जो सम्मेलन हुआ था। तो इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको ध्यान रखना है कहां पर हुआ था, तो ये हुआ था आपका ग्रेटर नोएडा में।
अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है, हाल ही में निम्नलिखित किस राज्य ने गाय संरक्षण के उद्देश्य से वृंदावन ग्राम योजना शुरू की है? वृंदावन ग्राम योजना गाय संरक्षण के लिए लाया गया है, उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, किसके द्वारा लाया गया है? तो यहाँ पर मित्रों सी विकल्प हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मध्य प्रदेश, है ना। वृंदावन से आप कंफ्यूज मत होइएगा, उत्तर प्रदेश की योजना नहीं है ये, ये मध्य प्रदेश की योजना है गाय संरक्षण के उद्देश्य से। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के पहले सिलिकॉन कार्बाइड विनिर्माण संयंत्र, भारत का पहला सिलिकॉन कार्बाइड विनिर्माण संयंत्र का शिलान्यास किस राज्य में किया गया है? तमिलनाडु, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश या तेलंगाना? तो भारत का पहला सिलिकॉन कार्बाइड विनिर्माण संयंत्र जो है, ध्यान रखिएगा, उड़ीसा भुवनेश्वर, उड़ीसा भुवनेश्वर में इसका शिलान्यास किया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है, हाल ही में निम्नलिखित किस राज्य के मंत्रिमंडल ने पुलिस बल में महिलाओं के लिए 33% का आरक्षण मंजूरी दी है? गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र। गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या महाराष्ट्र, इनमें से किसने पुलिस बल में महिलाओं को 33% का आरक्षण दिया है? तो मित्रों यहां पर सी विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा, राजस्थान। ठीक है, अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है, हाल ही में निम्नलिखित भारत के किस शहर में 7 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु नील गगन दिवस के रूप में मनाया गया है? तो किस शहर में 7 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु नील गगन दिवस के रूप में मनाया गया है? इंदौर, जयपुर, बेंगलोर या लखनऊ? तो यहां पर मित्रों बी विकल्प करेक्ट हो जाएगा, जयपुर में 7 सितंबर को आप कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्वच्छ वायु नील गगन दिवस के रूप में 7 सितंबर को मनाया गया, कहां पर? जयपुर में। अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय पोषण माह के सातवें संस्करण, राष्ट्रीय पोषण माह के सातवें संस्करण का शुभारंभ किस स्थान से किया गया है? अमरावती, तिरुवनंतपुरम, गांधीनगर या रांची? राष्ट्रीय पोषण माह के सातवें संस्करण का शुभारंभ कहां से किया गया है? तो यहां पर मित्रों <coughs> आप कह सकते हैं गुजरात में गांधीनगर में महात्मा मंदिर, महात्मा मंदिर। तो राष्ट्रीय पोषण मिशन का जो सातवां संस्करण है गुजरात गांधीनगर के महात्मा मंदिर से इसका शुभारंभ किया गया है। अगला प्रश्न है आप सभी के सम्मुख, हाल ही में वैश्विक खाद्य विनियामक शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किस स्थान पर किया गया है? वैश्विक खाद्य विनियामक शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां से किया गया है? लखनऊ, नई दिल्ली, हैदराबाद या चेन्नई? तो मित्रों यहां पर बी विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा, नई दिल्ली से आप कह सकते हैं वैश्विक खाद्य विनियामक शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है। आगे बढ़ते हैं।
अगला है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में चौथे वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा निवेशक सम्मेलन एवं एक्सपो का उद्घाटन किया है? गुजरात, तेलंगाना, तमिलनाडु या महाराष्ट्र? तो किस राज्य में चौथे वैश्विक नवीकरणीय ऊर्जा निवेशक सम्मेलन एवं एक्सपो का उद्घाटन किया गया है? गुजरात, तेलंगाना, तमिलनाडु या महाराष्ट्र? यहां पर मित्रों ए विकल्प करेक्ट हो जाएगा, गांधीनगर गुजरात। गांधीनगर गुजरात। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आप सभी के सम्मुख है। हाल ही में निम्नलिखित किस देश की प्राइवेट कंपनी रॉयल आईएचसी के सहयोग से भारत का सबसे बड़ा ड्रेजर बनाया जा रहा है? भारत का सबसे बड़ा ड्रेजर कोचीन शिपयार्ड, आप कह सकते हैं केरला कोची में कोचीन शिपयार्ड में भारत का सबसे बड़ा ड्रेजर बनाया जा रहा है। कहां पर? तो आप कह सकते हैं कोचीन शिपयार्ड, ये कहां पर है, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? तो आप कह सकते हैं कोची केरला, कोची केरला। तो मित्रों किस देश के रॉयल आईएचसी जो कि एक प्राइवेट कंपनी है, इसके सहयोग से भारत का सबसे बड़ा ड्रेजर यहां पर बनाया जा रहा है? तो आप कह सकते हैं ब्रिटेन, नीदरलैंड, अमेरिका या जापान में से क्या आंसर सही होगा? तो बी विकल्प हमारा करेक्ट हो जाएगा, नीदरलैंड। ठीक है, ये जो कंपनी है रॉयल आईएचसी, इसको रॉयल आईएचसी हॉलैंड के नाम से भी जाना जाता है। ये एक डच कंपनी है जो कि आपकी नीदरलैंड बेस्ड एक प्राइवेट कंपनी है। ड्रेजर क्या होता है? तो ड्रेजर मित्रों, ड्रेजिंग जो होता है, ड्रेजिंग एक ऐसी एक्टिविटी है, आप कह सकते हैं कि पानी के अंदर सतह से जो सामग्री होती है, है ना, जो वहां पर रिसोर्सेज होते हैं उनको बाहर निकाला जाता है। तो वहां से उनको बाहर निकालने की जो प्रक्रिया होती है उसे ड्रेजिंग कहा जाता है। बेसिकली, बेसिकली इसे क्यों किया जाता है? तो आप कह सकते हैं कि अगर पानी में हमें सतह बनाना है, है ना, भूमि बनाना है, फ्लोर बनाना है, तो उसके लिए ड्रेजिंग किया जाता है। कई बार पोर्ट जब आप कह सकते हैं डेवलप किया जाता है तो उसमें भी बहुत सारा ड्रेजिंग किया जाता है। तो भारत का सबसे बड़ा जो ड्रेजर है, ठीक है, सक्शन ड्रेजर कहते हैं, ट्रेलर सक्शन ड्रेजर, वो कहां पर बनाया जा रहा है? तो कोचीन शिपयार्ड कोची केरल में बनाया जा रहा है। किसके सहयोग से? नीदरलैंड की प्राइवेट कंपनी है रॉयल आईएचसी। ठीक है, इसके बाद मित्रों अगला प्रश्न है यहां पर, ग्लोबल फिनटेक फेस्ट जीएफएफ 2024, ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2024 का आयोजन हाल ही में भारत के किस शहर में किया गया है? दिल्ली, लखनऊ, सूरत या मुंबई? तो ग्लोबल फिनटेक फेस्ट का आयोजन मुंबई में किया गया है। ध्यान रखिएगा, जो जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर है, जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर, तो ये आपका मुंबई में है। यहीं पर आप कह सकते हैं ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2024 का आयोजन हाल ही में किया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, हाल ही में नई दिल्ली में आयोजित आठवें भारतीय जल सप्ताह, तो कौन सा जल सप्ताह था ये? आठवां भारतीय जल सप्ताह था। इसकी थीम क्या थी आपसे पूछा जा रहा है। तो <coughs> स्वच्छ पेयजल की उपलब्धता सुनिश्चित करना एक मौलिक अधिकार, समावेशी जल विकास एवं प्रबंधन के लिए साझेदारी एवं सहयोग, संसाधन के रूप में भूजल का सतत उपयोग या न्यूनतम क्षति के साथ भूजल का सतत निष्कासन। यहाँ पर मित्रों जो आठवां जल सप्ताह, भारत जल सप्ताह मनाया गया है, उसकी थीम थी समावेशी जल विकास एवं प्रबंधन के लिए साझेदारी एवं सहयोग। ठीक है, यहाँ पर बी विकल्प हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मित्रों आज का सेशन समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। यदि आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नियमित तौर पर आपको यहाँ पर करंट अफेयर्स और जीएस सामान्य अध्ययन के वीडियोस सुदृष्टि PCS के द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे हैं। मित्रों जो भी यहाँ पर वीडियो दिया जाता है उसकी यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम के ग्रुप से जुड़ सकते हैं। सुदृष्टि PCS Telegram ग्रुप का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं शेयर कर दूंगा। Okay friends, so thank you so much.